हेलो गाइस, गुड मॉर्निंग। कैसे हैं आप लोग? आपका स्वागत है हमारी क्लास में। क्या मैं लाइव हो चुका हूँ? Good morning guys, good morning. जी हाँ, मैं लाइव हो चुका हूँ। कैसे हैं आप लोग? आई होप कि आप अच्छे होंगे, अपना ख्याल रख रहे होंगे और खूब पढ़ाई कर रहे होंगे। सो गाइस, आज डेट है 26 जनवरी और हमारे पास आपके लिए कौन कौन सी इन्फॉर्मेशन है, हम सारे इन्फॉर्मेशन की बात करेंगे। और क्लास के बाद सारे बच्चों को लड्डू मिलेगा, एक पैकेट में दो लड्डू, और सारे बच्चे लड्डू लेके ही अपने घर जाएंगे, है ना। 26 जनवरी अमर रहे। हाँ, लड्डू मिलता था स्कूल में। तो पुनीत सर की तरफ से, विशाल सर की तरफ से सबको लड्डू मिलेगा दोस्तों, सब लेके जाना लड्डू। चलो आगे बढ़ते हैं और बात करते हैं अपने अपने सेशन की। हमारे पास कौन कौन सी इंफॉर्मेशन है दोस्तों। तो आज जो हम स्टार्टिंग करेंगे तो हमारे पास रिपोर्ट इंडिसेस नहीं, तो हमारे पास फिर से हम लोग बात करने वाले अपॉइंटमेंट सेक्शन की, और यहाँ पर आपसे हम बात करने वाले हैं justice Prasanna B Varale, appointed supreme court जज। ठीक है। सो गाइस, यहाँ पर हम सुप्रीम कोर्ट जज की बात कर रहे हैं। तो सुप्रीम कोर्ट जज आपके एग्जाम के लिए इंपॉर्टेंट पॉइंट दोस्तों होता है, ध्यान दीजिएगा। हाँ, सुप्रीम कोर्ट जज आपके एग्जाम के लिए हमेशा होता है इंपॉर्टेंट। सो बस एक मिनट, हाँ, तो जस्टिस प्रसन्ना बी वराले ये अपॉइंट हुए हैं सुप्रीम कोर्ट में एज अ जज दोस्तों। ठीक है, पूरी इंफॉर्मेशन क्या है यहाँ पर देखिए, देखिए <coughs> कौन अपॉइंट हो रहा है, जस्टिस प्रसन्ना बी वराले। ये किस पोस्ट अपॉइंट हो रहा है? तो सुप्रीम कोर्ट में जज अपॉइंट हो रहा है दोस्तों। एक्स्ट्रा इंफॉर्मेशन की बात करें तो he is the first Dalit chief justice of a high court to be directly elevated to the supreme court दोस्तों। तो भाई ये पहले ऐसे, ये पहले दलित चीफ चीफ जस्टिस बने बेटा हाई कोर्ट के, जो सीधे सुप्रीम कोर्ट में बन रहे हैं जज। पहले Dalit chief justice of a high court to be directly elevated to the supreme court. और देखिए, he will now become the third sitting judge from the Dalit community in the Supreme Court. यानी कि अब ये तीसरे जज हैं दलित कम्युनिटी से। और क्या बोला गया, तो इसके पहले दो बेटा और कौन है, तो एक है जस्टिस बी आर गवई और एक है जस्टिस सी टी रवि कुमार, ये दो लोग और हैं। तो कहने का मतलब है इसकी जस्टिस प्रसन्ना बी वराले में दो पॉइंट आपको याद रखने हैं। दो पॉइंट कौन से? पहला पॉइंट दोस्तों ये, ये पहले दलित, ये पहले Dalit chief justice of a high court हैं जो सीधे सुप्रीम कोर्ट में जज बने हैं। दूसरा जज, ये तीसरे दलित कम्युनिटी से आने वाले जज हैं सुप्रीम कोर्ट में। दो लोग और हैं, justice B R Gavai and justice C T Ravi Kumar. तो इतने पॉइंट आपको पढ़ने हैं, याद रखने हैं। ठीक है, ये हमारी पहली इंफॉर्मेशन थी जो हमने आपको दे दी। आगे बढ़ते हैं भाई लोग, अब बात करेंगे यहाँ पर एक क्वेश्चन की। क्वेश्चन क्या है?
Thirty third chief justice of Odisha high court, thirty third chief justice of Odisha high court कौन बना, ये आपसे पूछा गया। यहाँ दोस्तों हमारा आंसर क्या हो जाएगा? हमारा answer is justice Subhashish Talapatra, option number A is the right answer. और देखिए दोस्तों, justice Qazi Faez Isa, justice Qazi Faez Isa has been appointed as the which number of Chief Justice of Pakistan? Qazi Faez Isa दोस्तों, तो ये पाकिस्तान के कौन से नंबर के? ट्वेंटी नाइन्थ नंबर के chief justice of Pakistan appoint हुए थे दोस्तों। ठीक है, आइए आगे बढ़ते हैं। तो रिसेंट अपॉइंटमेंट ऑफ, देखिए दोस्तों, तो जस्टिस सुभाषीष तलपात्रा दोस्तों ये थर्टी थर्ड सीजे बने of the Odisha high court. Additional जज ये सब नहीं पूछा जाता, मैं इस पर क्रॉस कर दे रहा हूँ, ठीक है। विश्व विशंभर प्रसाद श्रेष्ठ, विशंभर प्रसाद श्रेष्ठ दोस्तों ये बाईसवें चीफ जस्टिस बने नेपाल के, ये पॉइंट इंपॉर्टेंट है दोस्तों। जस्टिस काजी फैज ईसा ये उनतीसवें सीजे बने पाकिस्तान के, ये भी इंपॉर्टेंट है, ठीक है। और देखिए देखो justice Satish Chandra Sharma, Augustine George Masih and Sandeep Mehta, ये तीन लोग एक साथ जज बने थे सुप्रीम कोर्ट में। ये मैंने आपको पढ़ाया हुआ है, एक्टिंग एक्टिंग नहीं पढ़ना, ये क्रॉस कर दे रहा हूं मैं। यानी कि कहने का मतलब देखिए, एक ये पॉइंट आपका हो गया, एक ये पॉइंट हो गया, ये पॉइंट हो गया और एक आपका ये, ये आपको लर्न कर लेना अच्छे से। जहां मैंने क्रॉस किया वो छोड़ दीजिएगा, कोई दिक्कत इसमें नहीं होने वाली, ठीक है। आगे बढ़ते हैं गाइस। तो हमारी पहली इंफॉर्मेशन, तो पहली इंफॉर्मेशन के साथ साथ दोस्तों हमने आपको रिवीजन पॉइंट भी कराया है। आगे बढ़ेंगे और बात करेंगे बैंकिंग फाइनेंस एंड इकोनॉमी की, जहां पे हमारे पास पहली इंफॉर्मेशन क्या है दोस्तों। यहाँ पे आपको इंफॉर्मेशन दी जा रही है एचडीएफसी बैंक के बारे में। तो एचडीएफसी बैंक दोस्तों फर्स्ट लेंडर, लेंडर मतलब बैंक बना, to issue 20 million credit cards in India दोस्तों। दोस्तों एचडीएफसी बैंक हमारे देश का सबसे बड़ा बैंक है, हमारे देश का सबसे बड़ा बैंक है और ये एक प्राइवेट बैंक है। तो ये भारत में 20 मिलियन क्रेडिट कार्ड इशू करने वाला पहला बैंक बना है दोस्तों। 20 मिलियन क्रेडिट कार्ड इशू करने वाला पहला बैंक बन गया। पूरी इंफॉर्मेशन यहाँ पे देखिए दोस्तों। तो एचडीएफसी बैंक की दोस्तों हम बात कर रहे हैं, ठीक। ये भारत का सबसे बड़ा बैंक है, सबसे बड़ा बैंक है, प्राइवेट में भी सब मिला जुला कर भी दोस्तों, और एचडीएफसी प्राइवेट बैंक है वैसे। तो एचडीएफसी भारत का सबसे बड़ा प्राइवेट बैंक भी है और बैंक भी है दोस्तों, ठीक। और इसने क्या बोला है कि ये पहला लेंडर, मतलब लेंडर मतलब बैंक ही होता है, ये फर्स्ट लेंडर बन गया, मतलब बैंक बन गया in the country to achieve the milestone.
of 20 million credit card in force दोस्तों, ठीक है। तो एक पॉइंट देखिए बेटा, यानी 20 मिलियन क्रेडिट कार्ड इशू करने वाला ये पहला बैंक बन गया। एक पॉइंट ये दोस्तों, आगे बढ़ते हैं। क्या है, the lender forayed into the credit card business in 2001 and hit the 10 million mark in 17। इसका बेटा मतलब क्या हुआ कि एचडीएफसी बैंक ने भारत में क्रेडिट कार्ड बिजनेस में अपना जो पहला स्टेप रखा था वो कब था, 2001 में। मतलब 2001 में इन्होंने क्रेडिट कार्ड शुरू किया था और गाइस 10 मिलियन तक पहुंचने में इन्हें लगा था कितना, 10 मिलियन में 17 दोस्तों। मतलब गाइस 10 मिलियन ये पहुंचे थे 17 में, उसके बाद 10 मिलियन ये पहुंचे 24 में, है ना, सिंपल सी बात है दोस्तों। तो एक पॉइंट आपके सामने है जो हमने आपको यहाँ पे एक्सप्लेन किया है, ठीक है। आगे बढ़ते हैं भाई लोग, देखिए क्या बेटा बोला गया। अब नेक्स्ट बोला गया कि HDFC bank is the largest issuer of the card issuers in the country which command over a fourth of the overall card market in terms of the number. इसका बेटा मतलब क्या हुआ, यानी जो क्रेडिट कार्ड मार्केट है दोस्तों इसमें one by fourth, one by fourth हिस्सा अब एचडीएफसी बैंक का हो गया। क्रेडिट कार्ड मार्केट में एक चौथाई हिस्सा एचडीएफसी बैंक का हो गया, ये समझ लीजिए पहले आप लोग। और देखिए तो एचडीएफसी बैंक नंबर 1 पर है, नंबर 2 पर दोस्तों एसबीआई कार्ड हो गया, नंबर 3 पर आईसीआईसीआई बैंक हो गया, नंबर 4 पर एक्सिस बैंक हो गया। In terms of the number of the credit card issued. Number 1 HDFC bank, number 2 State Bank of India, number 3 ICICI bank, number 4 Axis bank, ठीक है। तो गाइस यहाँ पे हमारी इंफॉर्मेशन पूरी खत्म हो जाती है, तो आप लोग इंफॉर्मेशन को ध्यान से रिवाइज कर लीजिए फिर से। तो पहली इंफॉर्मेशन आपने क्या पढ़ी कि एचडीएफसी बैंक ने बताया है कि वो भारत का पहला बैंक बन गया जिसने 20 मिलियन, जिसने 20 मिलियन क्रेडिट कार्ड इशू किए हैं, ठीक है। फिर दोस्तों क्या बोला गया कि 2001 में एचडीएफसी बैंक जो है वो क्रेडिट कार्ड बिजनेस में आया था और 17 में इसने 10 मिलियन कार्ड कंप्लीट कर लिए थे। फिर दोस्तों क्या बोला गया कि एचडीएफसी बैंक की बात करें तो जो हमारा क्रेडिट कार्ड मार्केट है इसमें एक चौथाई हिस्सा अब एचडीएफसी बैंक का दोस्तों हो गया। नंबर 1 HDFC, number 2 State Bank of India, number 3 ICICI bank, number 4 Axis bank. तो यहाँ पे दोस्तों हमारी इंफॉर्मेशन खत्म हो जाती है, ठीक। चलिए HDFC bank establishment year 1994, headquarter Mumbai, MD CEO Sridhar Jagdishan is the MD CEO and tagline we understand your world. तो एक पॉइंट दोस्तों हमारा ये, ठीक है। चलिए दोस्तों अब चूंकि एचडीएफसी बैंक पहला बैंक बना है तो सेम ऐसी इंफॉर्मेशन रिवीजन के साथ दोस्तों, फॉर एग्जांपल तो recent first in India in terms of the bank and the financial institution, just like Bharat का पहला फॉर, पहला फॉरेन बैंक जिसने भारत में इलेक्ट्रॉनिक बैंक गारंटी शुरू की थी, आंसर इज एचएसबीसी बैंक। भारत का पहला डिपॉजिटरी जिसने 10 करोड़, 10 करोड़ हाँ मतलब 100 मिलियन एक्टिव डीमट अकाउंट अपने पास रखा हुआ है, आंसर इज सीडीएसएल।
ठीक है, और देख लीजिए दोस्तों, भारत का पहला, भारत का पहला corporate credit card on RuPay network जिसका नाम है e Swarna, launch by the IndusInd bank. Bharat का पहला credit pass powered by CIBIL launch by the Bajaj Finserv. Bharat का पहला बैंक जिसने international trade financing service platform पर मैं जो आर एक्स आई एल का था उस पर किया ट्रांजैक्शन। इसका आंसर बेटा क्या हो, यस बैंक, मैंने पढ़ाया था आपको ना, ये सब पॉइंट मैंने आपको पढ़ाए हुए हैं रिवाइज करने के लिए। ठीक, चलिए अब दोस्तों बात करेंगे न्यूज नंबर टू, और न्यूज नंबर टू है, यहाँ पर हम बात करेंगे बैंक ऑफ बड़ौदा की। दोस्तों बैंक ऑफ बड़ौदा हमारे देश का तीसरा, तीसरा सबसे बड़ा सरकारी बैंक। बैंक ऑफ बड़ौदा हमारे देश का तीसरा सबसे बड़ा सरकारी बैंक। पहले नंबर पर स्टेट बैंक ऑफ इंडिया है, number two Punjab National Bank and number three Bank of Baroda. तो Bank of Baroda raises 5000 crore rupees, ठीक, via infra bond, via infra bond complete rupees 10,000 crore target. तो यहां पर आपको इंफॉर्मेशन क्या मिल रही है कि बैंक ऑफ बड़ौदा ने इंफ्रा बॉन्ड के जरिए 5000 करोड़ रुपए जुटाए हैं और इसने अपना 10,000 करोड़ रुपए का लक्ष्य पूरा कर लिया। तो बेटा इस लाइन का मतलब क्या हुआ, देखिए फिर से पढ़ते हैं। तो बैंक ऑफ बड़ौदा दोस्तों हमारे देश का तीसरा सबसे बड़ा सरकारी बैंक है, इसने 5000 करोड़ रुपए दोस्तों उठाए। रिस्क का मतलब उठाए, रिस्क का मतलब उठाए हैं, लेकिन यहाँ बेटा बॉन्ड लिखा हुआ है, तो बेटा बॉन्ड का मतलब उधार लिया। बैंक ऑफ बड़ौदा ने मार्केट से 5000 करोड़ रुपए का उधार लिया है थ्रू इंफ्रा बॉन्ड दोस्तों, थ्रू इंफ्रा बॉन्ड। इसका बेटा मतलब क्या हुआ दोस्तों, मैंने आपको बहुत पहले भी समझाया हुआ था, बॉन्ड का मतलब उधार लेना होता है, बट इंफ्रा बॉन्ड का मतलब क्या हुआ, यानी दोस्तों कि बैंक ऑफ बड़ौदा जो ये पैसा मार्केट से उठाएगा वो दोस्तों हमारे देश में ही इंफ्रास्ट्रक्चर प्रोजेक्ट पर उधार दे देगा। जैसे फॉर एग्जांपल दोस्तों मैंने क्या बोला कि भाई इसे बैंक ऑफ बड़ौदा है, इसने बेटा क्या किया, इसने 5000 करोड़ रुपए लोन उठाए हैं बॉन्ड के थ्रू, इंफ्रा बॉन्ड के थ्रू। अब बेटा यही पैसा हमारे देश में जो और बिजनेसमैन है, जो और कंपनीज हैं, जो इंडस्ट्रीज हैं, जो भारत में इंफ्रा वाला काम कर रही हैं, इनको लोन बांट देगा ये। जैसे ग्रीन बॉन्ड होता है ना, ग्रीन बॉन्ड, भाई ग्रीन बॉन्ड का पैसा आप उठाते हो और हमारे देश में ग्रीनरीज पर खर्च करते हो, सेम वही चीज है। आपने पैसा उठाया और ये पैसा भारत में इंफ्रा प्रोजेक्ट पे ही खर्च करने वाले हो, ठीक है। द कूपन दोस्तों, इसका मतलब ब्याज होता है। बॉन्ड के साथ हमेशा हम कूपन बोलते हैं, बॉन्ड के साथ हमेशा हम कूपन बोलते हैं, मतलब ब्याज।
The coupon was fixed at 7.57%, यानी इस पर ब्याज कितना है 7.57% और ये 10 साल का बॉन्ड है, मैच्योरिटी। यानी गाइस अगर आप लोगों ने बैंक ऑफ बड़ौदा के इंफ्रा बॉन्ड में निवेश किया तो आपको 7.57% का ब्याज मिलेगा और आपकी मैच्योरिटी 10 साल की है, यानी 10 साल के बाद आपका पैसा भी आपको मिल जाएगा। तो ये पॉइंट है हमारे पास, ठीक गाइस। अच्छा, एक पॉइंट तो हमारा ये हो गया, आगे बढ़ते हैं भाई लोग। फिर क्या बोला गया, with this offering Bob has completed a target of 10,000 crore rupees fund raise via infra bond. इसका मतलब कि बॉब ने अपना टारगेट भी कंप्लीट कर लिया है 10,000 करोड़ रुपए का विया इंफ्रा बॉन्ड। इसका मतलब कि बॉब ने इसके पहले कभी 5,000 करोड़ रुपए फंड उठाए होंगे और फिर उठा दिया दोस्तों, तो इसने अपना 10,000 करोड़ रुपए का टारगेट पूरा कर लिया है विया इंफ्रा बॉन्ड, ठीक है। एक पॉइंट दोस्तों हमारा ये हो गया। तो पूरी इंफॉर्मेशन ध्यान समझ लीजिए हम लोग क्या पढ़ना है दोस्तों। तो हम लोग ये बता रहे हैं आपको कि बैंक ऑफ बड़ौदा जो है बेटा, तो बैंक ऑफ बड़ौदा ने दोस्तों 5,000 करोड़ रुपए का इंफ्रा बॉन्ड लॉन्च किया, ठीक, और इनका 10,000 करोड़ रुपए का टारगेट पूरा हो गया। तो 5,000 करोड़ रुपए का इंफ्रा बॉन्ड जिसका ब्याज है 7.57%, मैच्योरिटी है 10 साल। ये हमारी फर्स्ट स्लाइड है। सेकंड स्लाइड क्या बेटा, किसने अपना 10,000 करोड़ का टारगेट पूरा कर लिया, बस इतना ही पढ़ना है आपको, ठीक गाइस। चलिए आगे बढ़ेंगे और अब बात करेंगे आपसे क्या, अब बात करेंगे आपसे बैंक ऑफ बड़ौदा की। एस्टैब्लिशमेंट ईयर 1908, headquarter Vadodara Gujarat, tagline India's international bank, MD CEO Devdutt Chand, Chand दोस्तों, देवदत्त चांद इसके एमडी सीईओ, इनका भी नया अपॉइंटमेंट है दोस्तों, ठीक है। तो देख लेना आपके एग्जाम में क्वेश्चन पूछा जा सकता है। आगे बढ़े भाई लोग, चलिए दोस्तों क्वेश्चन यहाँ पर है। ये क्वेश्चन मैंने बहुत बार कराया है आपको कि रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया ने किस बैंक से बोला हुआ है कि वो अपने मोबाइल एप्लीकेशन पर अब नए कस्टमर को ऑनबोर्ड नहीं कर सकते। तो यहाँ दोस्तों हमारा आंसर क्या होगा, आंसर होगा बैंक ऑफ बड़ौदा और ऐप का नाम होगा बॉब वर्ल्ड, ऐप का नाम होगा बॉब वर्ल्ड, यहाँ पे देखिए लिखा हुआ, ठीक। और देखिए, which bank launch a lifetime zero balance saving account called light saving account, ये भी हमने कई बार आपको पढ़ा दिया बेटा। Answer is bank of Baroda, देख लीजिए। तो बेटा क्या लिखा है, बॉब लाइट सेविंग अकाउंट, ये आपका life time zero balance saving account है दोस्तों, ठीक है। अब दोस्तों आगे बढ़ेंगे और आप आपसे बात करेंगे अबाउट द इंश्योरेंस, ठीक है। देखिए तो State Bank of India life insurance, State Bank of India life दोस्तों, State Bank of India life insurance company है जो State Bank of India bank की सब्सिडरी कंपनी है, मतलब सहायक कंपनी है। तो State Bank of India life की बात कर रहे हैं, इसने लॉन्च किया है सरल स्वधन सुप्रीम, ठीक, सरल दो हिंदी में सरल स्वधन सुप्रीम, and smart Swadhan supreme दोस्तों, और एक है आपका स्मार्ट स्वधन सुप्रीम स्कीम दोस्तों। तो स्टेट बैंक ऑफ इंडिया ने आपके State Bank of India life insurance ने आपके लिए बेसिकली दो इंश्योरेंस प्रोडक्ट लॉन्च किए हैं। एक का नाम है सरल स्वधन सुप्रीम और एक का नाम है स्मार्ट स्वधन सुप्रीम। अब ये क्या है दोस्तों, पूरी इंफॉर्मेशन यहाँ पे देखिए। देखो तो State Bank of India life insurance company है जिसने आपके लिए दो नए प्रोडक्ट लॉन्च किए हैं। ठीक, कौन कौन से? एक है State Bank of India life Saral Swadhan supreme और एक है स्मार्ट स्वधन सुप्रीम दोस्तों। Saral Swadhan supreme and smart Swadhan supreme, ये दो स्कीम है दोस्तों। आगे बढ़ते हैं, हाँ सुनना वो ध्यान से देखो। अबाउट दिस स्कीम, तो इस स्कीम में क्या मिला दोस्तों आपको, देखो बहुत ध्यान सुनना, क्या बोला गया है, प्रीमियम फ्लेक्सिबिलिटी, यानी रेगुलर प्रीमियम पेमेंट और limited premium payment term, option of seven year, ten year और फिफ्टीन ईयर। यानी गाइस अगर आप इनमें से कोई भी स्कीम लेते हैं तो आपके ऊपर है, आप चाहे सात साल, चाहे दस साल और चाहे पंद्रह साल तक प्रीमियम आप भर सकते हैं, वो आपके ऊपर है। तो सात, दस, पंद्रह। फिर क्या बोला गया बेटा, फ्लेक्सिबल पॉलिसी टर्म, इसका मतलब ये पॉलिसी आप कब तक, कितना लंबा आप ले सकते हो, तो भैया मिनिमम दस साल, मैक्सिमम तीस साल, कम से कम दस साल, मैक्सिमम तीस साल तक की पॉलिसी आपकी चल सकती है। प्रीमियम का पेमेंट का जो टाइम है वो सात साल, दस साल, पंद्रह साल, वो आपके ऊपर दोस्तों। ठीक, मिनिमम सम एश्योर्ड, आपको पच्चीस लाख रुपए मिलेंगे बेटा बोथ पॉलिसीज में, कम से कम, कम से कम की बात कर रहे हैं तो कम से कम का बेटा मतलब क्या हुआ, देखो भाई सिंपल सी बात है, अगर मान लीजिए बेटा पांच सौ रुपए प्रीमियम भरते हो बेटा पर मंथ के हिसाब से दोस्तों, अगर आप सात साल भरोगे बेटा तो उसका अमाउंट कुछ और आएगा। अगर दोस्तों मान लीजिए आप यही अमाउंट बेटा आप पंद्रह साल भर रहे हो बेटा तो इसका अमाउंट कुछ और आएगा। वही मैं बोल रहा हूँ ना कि पच्चीस लाख रुपए मिनिमम मिलेंगे आपको बोथ पॉलिसीज में, यानी सात साल की बात हो रही होगी मेरे ख्याल से। ठीक, मैक्सिमम रहता है तो बेटा देखो सरल स्वधन सुप्रीम की बात करें या मैक्सिमम पचास लाख रुपए दोस्तों में, और स्मार्ट स्वधन सुप्रीम की बात करें there is no upper limit, ये और भी मिल सकता है आपको। तो इसका मतलब बेटा क्या हुआ, देखिए यानी हम लोग बात करेंगे पंद्रह साल की बात कर रहे होंगे, तो कहने का मतलब क्या है कि मिनिमम सम एश्योर्ड का मतलब कम से कम कितना पैसा मिलना ही मिलना है, तो पच्चीस लाख रुपए। मैक्सिमम की बात करें बेटा तो सरल स्वधन सुप्रीम जो है इसमें आपको पचास लाख मिलना है मैक्सिमम, लेकिन जो स्मार्ट स्वधन सुप्रीम है इसमें लिखा है there is no upper limit, तो मेरे ख्याल से इसमें कुछ राइडर होगा बेटा। राइडर का मतलब क्या होता है, राइडर का मतलब होता है कि अलग से हम कुछ ऐड कर देते हैं कि सर दो, दो साल आप ये बढ़ा लो तो इतना पैसा देंगे आपको। राइडर मतलब जैसे संशोधन होता है ना, तो मेरे ख्याल से स्मार्ट स्वधन सुप्रीम में क्या है, इसमें राइडर लगा हुआ है, यानी कि कहने का मतलब बेटा जो एजेंट होते हैं, कंपनी होती है, वो अपने हिसाब से पॉलिसी को मोल्ड कर सकती है, इसीलिए इसमें मैक्सिमम लिमिट नहीं लिखी हुई है। तो आपको ऐसे ही पढ़ना है। आप देख लीजिए, प्रीमियम कब भरना आपको, सात साल, दस साल या पंद्रह साल आपके ऊपर है। पॉलिसी टर्म दस साल से तीस साल वो आपके ऊपर है। मिनिमम पच्चीस लाख मिलना ही मिलना है। मैक्सिमम सरल स्वधन सुप्रीम में पचास लाख और स्मार्ट में लिमिट नहीं लिखी है इसमें तो, तो ये आपके सामने है। ठीक है, तो ये पॉइंट देख लीजिएगा, अच्छा क्वेश्चन है। आगे बढ़ते हैं। अब देखिए क्या लिखा बेटा, age limit for Saral Swadhan supreme, तो मिनिमम एज अठारह साल होनी चाहिए और मैक्सिमम पचास साल होनी चाहिए इसके लिए। और स्मार्ट स्वधन बेटा मिनिमम एज अठारह साल और मैक्सिमम साठ साल होनी चाहिए इसमें। तो ये आपकी एज लिमिट का डिफरेंस है जो आपने यहाँ पे देख लिया दोस्तों। क्लियर? आगे बढ़ते हैं भाई लोग। तो यहाँ पे दोस्तों हमारी पॉइंट पूरा। अब दोस्तों about State Bank of India life, establishment year 2000, headquarter दोस्तों मुंबई, एंड एमडी सीईओ कौन है, अमित झिंगरन है। इनका भी दोस्तों नया अपॉइंटमेंट है, ये भी याद कर लीजिएगा। ठीक है, चलिए आगे बढ़ते हैं दोस्तों। आगे बढ़ेंगे, चूंकि अब हम लोग इंश्योरेंस की बात कर रहे थे तो recently launch scheme features by bank and the financial institution. Recently में किसने क्या लॉन्च किया, जैसे गाइस इरडा की बात करें तो इरडा ने लॉन्च किया Bima Vistaar. It is most most important point दोस्तों। बीमा विस्तार मैंने क्लास में भी काफी डीप में से पढ़ाया था आपको। इंस्पायर प्रोग्राम दोस्तों launch by Bandhan bank. Saving account portability online scheme launch by the Indian Overseas Bank. Green rupee term deposit of one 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 days, मतलब ये आपका डेज की बात हम कर रहे हैं, one triple seven days and two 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 days दोस्तों, ये State Bank of India launch किया था। Jeevan Dhara two launch by L I C and दोस्तों आपका था ICICI Prudential guaranteed pension plan flexi, मतलब फ्लेक्सी प्लान, एफ मैं यहां लिख दे रहा हूं L E X I, flexi plan launch by the ICICI Prudential life insurance. इसे दोस्तों याद कर लीजिएगा, ठीक है। चलिए गाइस आगे बढ़ेंगे और बात करेंगे आपसे अबाउट द नेशनल इंफॉर्मेशन। तो नेशनल न्यूज में दोस्तों हमारे पास पहली इंफॉर्मेशन क्या है, ओएनजीसी दोस्तों, है ना। ONGC gets Ministry of Petroleum and Natural Gas approval to form green energy subsidiary, to form green energy subsidiary. तो हेडिंग से दोस्तों हमें बहुत सारी इंफॉर्मेशन क्लियर नहीं हो पा रही है। हम आगे बढ़ते हैं और देखते हैं हमें क्या इंफॉर्मेशन क्लियर हो पाएगी। देखिए दोस्तों क्या बोला गया, तो बेटा क्या बोला गया, oil and natural gas corporation ONGC, इसे इसे रिसीव हो गया है approval from the Ministry of Petroleum and Natural Gas to establish a wholly owned subsidiary company for a green energy and gas businesses. इसका बेटा मतलब मतलब इसका बेटा मतलब ये है दोस्तों, आपको पता है ओएनजीसी।
है ना गाइस। ये एक ऐसी कंपनी है, है तो बहुत बड़ी कंपनी, है तो बहुत बड़ी गवर्नमेंट कंपनी, लेकिन इसे हम ऑयल एंड नेचुरल गैस को लेके दोस्तों हैं। और बेटा आपको पता है ना कि सारी दुनिया जो है इस समय वो ऑयल ऑयल खत्म करने वाली है। इवन भारत ने बोल दिया कि 2070 तक हम कार्बन का एमिशन खत्म कर देंगे। यानी गाइस अब समय आ चुका है अपने आप को चेंज करने का। भाई चार्ल्स डार्विन ने क्या बोला था, survival of the fittest. Nature अपने आप को चेंज करेगा तो आपको भी अपने आप को चेंज करना पड़ेगा, अदरवाइज आप सर्वाइव नहीं कर पाएंगे। तो ओएनजीसी को पता है दोस्तों ना कि ऑयल एंड नेचुरल गैस पर काम बंद हो जाएगा, तो ये अपने आप को सर्वाइव कर रहा है। इसका बेटा मतलब, इसका बेटा मतलब कि ओएनजीसी जो है बेटा ना, ये अपनी कंपनी खोल रहा है, एक नई कंपनी खोल रहा है, ठीक, जो बेटा काम करेगी ग्रीनरीज पर काम करेगी, मतलब सोलर पावर हो गया, विंड पावर हो गया, ग्रीन हाइड्रोजन हो गया, उस पर काम करेगी। समझे मेरा मतलब? देखिए दोस्तों हम क्या बात कर रहे हैं, तो ओएनजीसी को ministry of petroleum and natural gas से परमिशन मिल चुकी है कि आप अपने अंडर में, लिखा है ना होली ओन सब्सिडरी, अपने अंडर में एक कंपनी को स्टैब्लिश कर सकते हैं जो कि ग्रीन एनर्जी पर काम करेगी दोस्तों। तो ये पॉइंट हमारे पास है, आगे बढ़ते हैं। देखिए बेटा क्या बोला गया, the propose name of the subsidiary is ONGC green limited. यानी कि इसका नाम क्या होगा, जो नई कंपनी बनी उसका नाम होगा ONGC green limited. Subject to the approval of the ministry of corporate affairs. अभी इनको मिनिस्ट्री ऑफ कॉर्पोरेट अफेयर्स से ये नाम लेना बाकी है, मिल जाएगा वो तो अपनी कंपनी, सब घर की बात है भाई अपनी, है ना। घर की बात मैं क्यों बोल रहा हूँ, बिकॉज भाई ओएनजीसी महारत कंपनी है, तो ये जो बोलेंगे उन्हें मिलना ही मिलना है। तो नाम क्या होगा, ओएनजीसी ग्रीन लिमिटेड होगा, ये याद कर लेना आप, ओएनजीसी ग्रीन लिमिटेड, ये आप याद कर लीजिएगा, ठीक है दोस्तों। आगे बढ़ते हैं, देखिए तो अबाउट द ओएनजीसी एस्टैब्लिशमेंट ईयर 1956, जिस साल एलआईसी भी बनी थी, ठीक है ना। हेडक्वार्टर दिल्ली दोस्तों। Arun Kumar Singh is the chairman and CEO of the ONGC. एक बार फिर से आप पूरी इंफॉर्मेशन देख लीजिए। ओएनजीसी को ministry of petroleum and natural gas से अपनी wholly own subsidiary company for green energy establish करने का दोस्तों मिल गया अप्रूवल। नाम क्या होगा, ओएनजीसी ग्रीन लिमिटेड। इतना पढ़ लीजिए बस। और यहां पर हमने ओएनजीसी की बात आपसे कर ली दोस्तों, आगे बढ़ते हैं। चलिए, तो कल या परसों हमने आपको पढ़ाया था अबाउट द प्रधानमंत्री सूर्योदय योजना के बारे में दोस्तों। अब इसमें एक अपडेट आई है, तो प्रधानमंत्री सूर्योदय योजना दोस्तों क्या लिखा गया है, आरईसी, मतलब गाइस रूरल इलेक्ट्रिफिकेशन कॉर्पोरेशन।
REC limited made nodal agency to lend 1.2 lakh crore दोस्तों। गाइस आपको याद होगा, आपको याद होगा मैंने आपको दोस्तों एक बात बताया था कि रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया ने सरकारी एनबीएफसी को भी अपने टीयर वाले में, मतलब top layer, base layer, middle layer regulation में ला दिया है। तो मैंने आपसे बोला था ना कि हमारे देश में सरकारी एनबीएफसी भी होती हैं, ठीक है। इस मैंने क्या बेटा बोला, NBFC, full form non banking financial company, non banking financial company. दोस्तों इसका मतलब ये बैंक नहीं होते, लेकिन तभी दोस्तों ये लोन बांटते हैं। तो हमारे देश में मैक्सिमम आपको प्राइवेट कंपनी ही मिलेंगी, बट कुछ सरकारी कंपनी भी हैं, for example REC, rural electrification corporation, ये इस समय हमारे देश की महारत कंपनी दोस्तों है, जस्ट लाइक ओएनजीसी। तो आरईसी को दोस्तों नोडल एजेंसी बनाया गया है प्रधानमंत्री सूर्योदय योजना का, और आरईसी इस स्कीम के लिए 1.2 लाख करोड़ का उधार देंगे दोस्तों। तो ये पॉइंट आपके सामने है, देख लीजिएगा, ठीक है। देखिए क्या बेटा इंफॉर्मेशन, तो, तो आरईसी लिमिटेड दोस्तों ये हमारे देश की महारत कंपनी है, मैंने बोला था ना, ठीक। तो इसने बताया है ये उधार देंगे अप टू 1,20,000 करोड़ रुपए का for the installation of the rooftop solar panels under the Pradhan Mantri Suryoday Yojana दोस्तों। तो प्रधानमंत्री सूर्योदय योजना की हम बात कर रहे हैं। इस स्कीम में आरईसी आरईसी लिमिटेड को नोडल एजेंसी बनाया गया और ये स्कीम के इंप्लीमेंटेशन के लिए one lakh twenty, one lakh twenty thousand crore रुपए उधार देने वाले हैं। और क्या बेटा बोला गया, तो ministry of new and renewable energy, ministry of new and renewable energy has designated REC as the overall programme implement. हाँ तो वही हो गया ना, ठीक। नोडल का बेटा मतलब क्या होता है, वही जो मैंने बताया आपसे, तो आप चाहे उसे स्किप कर दो, कोई दिक्कत नहीं है इसमें, ठीक। तो यहाँ पे दोस्तों हमने आपको एक इंफॉर्मेशन दी अबाउट द आरईसी के बारे में। तो ये प्रधानमंत्री, प्रधानमंत्री सूर्योदय स्कीम में नोडल एजेंसी बन रही है और ये दोस्तों 1,20,000 करोड़ रुपए का उधार देने वाले, इतना पॉइंट हमारे पास है, ठीक। और गाइस क्या बोला गया दोस्तों, अच्छा अब रुक जाओ। For implementation of the scheme state and union territory have been divided between the 8 central public sector enterprises under the Ministry of Power. तो बेटा क्या बात हो रही है, तो आरईसी ने क्या बोला, आरईसी ने बोला कि जब जो हमारे ये स्टेट है या यूटी है, तो हम तो काम कर नहीं पाएंगे लिए, तो हम 8 कंपनी को असाइन कर दे रहे हैं।
आरईसी क्या बोल रही है कि हम एट कंपनीज को साइन कर दे रहे हैं जो कि स्टेट में यूटी में पैसा बांटेगी। देखिए फिर समझिए भाई, आरईसी ने क्या बोला कि पैसा हम दे देंगे लेकिन पैसा स्टेट तक और यूटी कैसे जाएगा, तो हर स्टेट और यूटी में दोस्तों इन्होंने आठ, जो होगा ना एट, आठ कंपनी चुन ली है। ये आठ कंपनी कौन सी है बेटा देखिए, दो एनटीपीसी है, एनएचपीसी है, डबल ई एस एल है, पावर ग्रिड है, एसईसीआई है, टीएचडीसी है, एसजेवीएन है और निपको है दोस्तों। ये आठों गवर्नमेंट कंपनी है। तो कहने का मतलब बेटा क्या कि जो आरईसी क्या बोल रहा है, आरईसी बोल रहा है कि जो हमारा 1.20 लाख सीआर है, है ना, तो ये पैसा अकेले हम कैसे बांट पाएंगे, तो हम आठ कंपनी को साइन कर रहे हैं और यही आठ कंपनी पूरे भारत में और यूटीज में पैसा आगे बढ़ाएंगे। तो ये पॉइंट ये कह रहा है दोस्तों। तो ये आठ कंपनी कौन कौन सी है नाम याद कर लीजिए, NTPC, NHPC, double E S L, power grid, SECI, THDC, SJVN and NEEPCO. देखिए दोस्तों, तो क्या बोला गया, तो आरईसी बोर्ड ने डिसाइड कर लिया दोस्तों क्या कि मतलब ये क्या है, ये जो आठों सेंट्रल पब्लिक सेक्टर हैं इन सबको बेटा पंद्रह पंद्रह हजार करोड़ रुपए दे देंगे। बात तो वही हो गई, यानी आठों कंपनी को आरईसी जो है वो पंद्रह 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 दे देगा, तो इस तरह से एक लाख बीस हजार करोड़ रुपए बढ़ जाएगा। तो ये पॉइंट है दोस्तों, क्लियर। एक बार आपको सारी इंफॉर्मेशन देख लीजिए। गवर्नमेंट स्कीम है, ये आपको समझना जरूरी है, ठीक है दोस्तों। तो यहाँ पर एक इंफॉर्मेशन थी जो हमने बात कर ली। ऐसे बहुत सारे बच्चे जो नए हमसे दिल्ली जुड़ रहे हैं दोस्तों, जो नए बच्चे जुड़ते हैं दोस्तों तो स्टार्टिंग में आपको शायद दिक्कत आ सकती है, लेकिन अगर आप बने रहेंगे हमारे साथ तो आपको धीरे धीरे कॉन्सेप्ट क्लियर हो जाएगा। तो हिम्मत मत हारिएगा, पहले क्लास लीजिए, पाँच छः दिन क्लास लीजिए और डेली शाम को जो हमारा होता है एमसीक्यूज उसे करिए, ठीक है। तो आज हमारी क्लास सेवन पी एम पर फिर होगी, इसी वीक होने वाली है अभी, तो उस क्लास को कीजिए, ठीक है। ठीक है, तो यहाँ पर हम क्या बात कर रहे थे आपसे, तो यहाँ पर आपको इन्फॉर्मेशन दे रहे थे। चलिए आगे बढ़ते हैं दोस्तों। अच्छा और भी क्या है, अब यहाँ पे एक्स्ट्रा इन्फॉर्मेशन कि अंटिल 2026 REC has been given a target of getting 40 gigawatt of rooftop solar installation sanction दोस्तों। तो आरईसी का अपना लक्ष्य है कि 40 गीगावाट रूफटॉप सौर स्थापना स्वीकृत करने का लक्ष्य 26 तक। ये भी पॉइंट आपके एग्जाम में है, ध्यान देना मेरी बात। जब भी आपकी गवर्नमेंट ऑफ इंडिया कोई स्कीम होती है, अगर उसका टारगेट दिया होता है बेटा, वो हमेशा एग्जाम के लिए जरूरी है। ये मेरा पर्सनल एक्सपीरियंस है। जैसे यहाँ पे टारगेट की बात हुई है, 26 तक 40 gigawatt of rooftop solar installation sanction की बात हो रही है। ठीक गाइस, चलो आगे बढ़ते हैं भाई दोस्तों, आगे बढ़ेंगे और यहाँ पे आरईसी की बात करेंगे। तो आरईसी का एस्टेब्लिशमेंट ईयर उन्नीस सौ उनहत्तर। दोस्तों क्या हुआ था इसमें? तो बेटा 19 जुलाई उन्नीस सौ उनहत्तर हमारे देश में जो बेटा ये बैंक है ना, जहां पे आप जाना चाह रहे हो, इनका पहला क्या हुआ था? राष्ट्रीयकरण हुआ था। 19 जुलाई उन्नीस सौ उनहत्तर हमारे देश में बैंकों का पहला राष्ट्रीयकरण हुआ था। टोटल 14 बैंकों को प्राइवेट से गवर्नमेंट में कन्वर्ट किया गया था। और शर्त क्या थी? जो बैंक भारत में ऐसे हैं, प्राइवेट हैं, जिनके पास कम से कम 50 करोड़ रुपए या उसके ऊपर कैपिटल थी, इन सबको नेशनलाइज कर दिया गया था दोस्तों। ठीक, headquarter New Delhi and chairman MD Vivek Kumar Devgan. ठीक है, याद कर लीजिएगा। आगे बढ़ते हैं दोस्तों। अब चूंकि हम लोग बात करें बेटा आरईसी की बात कर रहे हैं ना, देखिए तो आरईसी लिमिटेड has signed how much million euro loan with German के केएफडब्ल्यू बैंक से। तो आरईसी की बात करें तो आरईसी ने जर्मन के केएफडब्ल्यू बैंक से कितना पैसा उधार लिया था, ये आपसे पूछा गया। यहाँ दोस्तों हमारा आंसर क्या होगा? आंसर इज 200 करोड़, दो सौ, दो सौ करोड़ यूरो, 200 मिलियन यूरो दोस्तों, सॉरी, तो 200 मिलियन यूरो दोस्तों। ऑप्शन नंबर सी हमारा बिल्कुल सही आंसर है। चलिए भाई लोग आगे बढ़ेंगे भाई लोग, और अब बात करेंगे स्पोर्ट्स। तुमने पढ़ो क्या? कुछ ज्ञान है उसके बारे में? देश में क्या चल रहा है, व्हाट इज जियोपॉलिटिक्स, ईरान ने क्यों बम मार दिया पाकिस्तान पे, कुछ पता है तुम्हें? हाँ भैया? जाओ अच्छा फिर खेलो। आरईसी का फुल फॉर्म पूछ रही है अमीषा, रूरल इलेक्ट्रिफिकेशन कॉर्पोरेशन बेटा, हमने कई बार आपको बताया हुआ है, है ना। चलिए दोस्तों अब स्पोर्ट्स की बात करेंगे। देखिए यहाँ पे तो स्पोर्ट्स में हमारे पास आज की पहली इंफॉर्मेशन क्या है, देखिए रोशी बिना, रोशी बिना नाम इनका है। Roshibina named female wushu player of the year by IWUF। तो रोशिबिना जो है ये वुशु की प्लेयर है, वुशु, हाँ, और इनको IWUF द्वारा वर्ष की सर्वश्रेष्ठ महिला वुशु खिलाड़ी नामित किया गया। ये भारत की हैं और मणिपुर से बिलोंग करती हैं, मणिपुर से बिलोंग करती हैं दोस्तों। पूरी इंफॉर्मेशन आपके सामने देखिए दोस्तों, हम क्या बात कर रहे हैं। The International Wushu Federation, the International Wushu Federation IWUF named Naorem Roshibina Devi, Naorem Roshini, Roshibina Devi as the female athlete of the year in the Sanda category दोस्तों। सैंडा कैटेगरी में इनको मान, मान, माना गया है, ठीक। तो इंटरनेशनल वुशु फेडरेशन ने रोशिबिना देवी को female athlete of the year करार दिया है इन द सैंडा कैटेगरी, ठीक है। ध्यान से बेटा, सैंडा का मतलब होता है ना जैसे जो जो छोटे एज के लोग होते हैं जो आते हैं इसमें आते हैं उस कैटेगरी में, ठीक। तो ये ध्यान दीजिएगा। तो एक पॉइंट हमने, भैया विराट कोहली वाला पॉइंट आप सब जानते हैं, हम आपको वो कराते हैं जो कि एग्जाम में मतलब जो आप नहीं पढ़ते हो ना, तो विराट कोहली पॉइंट करा देंगे ना, आप क्या परेशान उसके लिए हो रहे हो। विराट कोहली, विराट कोहली, विराट कोहली, मोहम्मद इरफान जी हो गया, हो गया, हमने सुन लिया, सबको पता ये बात। ये बात आपको नहीं पता होगी ना, आप जो पढ़ने आए वो क्यों पढ़ने आते हैं जो बात नहीं बताया हमको। चलिए <clears throat> नॉलेज दिखाना है एग्जाम में दिखाइए, अच्छा लगता है ना वहां पर, ठीक है। आगे बढ़ते हैं, देखिए यहाँ पे क्या बोला गया, देखिए अब इनके बारे में इंफॉर्मेशन है। ये तेईस साल की हैं, रोशिबिना नाम है दोस्तों, मणिपुर से बिलोंग करती हैं। तो इन्होंने 2018 में ब्रॉन्ज मेडल और 22 के एशियन गेम्स में सिल्वर मेडल जीता। 2018 के एशियन गेम्स में ब्रॉन्ज एंड 22 में सिल्वर जीता, ठीक है। तो इनको वोट मिले हैं 93545 वोट्स मिले, ठीक है। तो ये नंबर एक पर आई है। उसके बाद चाइना है और ईरान की जो महिला थी वो नंबर टू थ्री पर आई। हालांकि मैं आपको समझाऊंगा, ये इतनी बड़ी इंफॉर्मेशन नहीं है, तो आप चाहें तो इनके नाम आप स्किप कर सकते हैं, जो नाम आपके सामने यहाँ पर हम दे रहे हैं, हाँ वो आप चाहें स्किप कर सकते हैं। तो आपको हमने बता दिया अट्ठारह के एशियन गेम्स में ब्रॉन्ज मेडल और बाईस के एशियन गेम्स में सिल्वर मेडल। इनको वोट मिले हैं nine three five four five, तिरानवे हजार पांच सौ पैंतालीस वोट मिले हैं, ये नंबर एक पर रही। तो ये इंफॉर्मेशन आपके सामने दोस्तों है, आगे बढ़ते हैं, ठीक। She was conferred with the Arjuna award this year, इन्हें इस साल अर्जुना अवार्ड भी मिला है और ये मणिपुर से बिलोंग करती हैं। पूरी इंफॉर्मेशन फिर से एक बार देख लीजिए भाई।
नाम क्या है दोस्तों? नाम है रोशिबीना देवी। इन्हें सैंडा कैटेगरी में इंटरनेशनल वुशु फेडरेशन ने female athlete of the year घोषित किया है, ठीक है। फिर हमने क्या बताया, 18 के और 22 के गेम्स में bronze and silver, total vote 93,545। इस साल इन्हें अर्जुन अवार्ड भी मिला दोस्तों, मणिपुर से बिलोंग करती हैं। पूरी इंफॉर्मेशन याद रखिएगा, ठीक है। आगे बढ़ते हैं भाई लोग। अब यहाँ पर एक क्वेश्चन, यहाँ क्वेश्चन है, which of the following statement is are correct? Saudi Arabia is ready to host 34 men's FIFA World Cup. Spain, Portugal and Morocco are already slated to co-host the 26th tournament. Canada, Mexico and USA will host the 30th edition of the World Cup. क्या हमारा बेटा आंसर होगा? तो यहाँ दोस्तों, यहाँ दोस्तों हमारा आंसर क्या होगा? आंसर होगा ओनली ए, ओनली ए, यानी ए ऑप्शन हमारा सही है, बी और सी पॉइंट हमारा गड़बड़ है दोस्तों। तो क्यों गड़बड़ है? तो सऊदी अरेबिया ये तय हो गया है कि 34 में फीफा वर्ल्ड कप मेजबानी, मेजबानी करेगा, ठीक। स्पेन, पुर्तगाल, मोरक्को जो है वो 30 की 30 में FIFA World Cup, and Canada, Mexico, USA 26 वाला एडिशन जो है वर्ल्ड कप उसकी मेजबानी करेगा। तो ये पॉइंट हमने आपको समझा दिया। आगे बढ़ते हैं भाई लोग और अब बात करते हैं आपसे अवार्ड एंड ऑनर की दोस्तों। तो अवार्ड एंड ऑनर में हम लोग क्या बात करें सुनिए, क्या बताया था? बीसीसीआई अवार्ड 2024, ठीक है। तो बीसीसीआई अवार्ड 2024 की हम बात कर रहे हैं। तो पूरी इंफॉर्मेशन यहाँ पे देखिए दोस्तों, क्या क्या इंफॉर्मेशन आपको हम देने वाले हैं, ठीक है। देखिए शुभमन गिल की बात करें दोस्तों, तो इन्हें बेस्ट मेंस इंटरनेशनल क्रिकेटर मतलब पॉली उमरीगर अवार्ड दिया गया है 22-23 का। ध्यान देना कौन सा अवार्ड, पॉली उमरीगर अवार्ड की बात हम कर रहे हैं, ठीक है। अ, तो अगर हम बात करें शुभमन गिल की, तो इन्हें best man international cricket award, cricket award मिला है, मतलब पॉली उमरीगर अवार्ड मिला दोस्तों। किसने दिया अवार्ड? तो बीसीसीआई ने अपने नमन अवार्ड में दिया, नमन अवार्ड में, हाँ, जो कहाँ हो रहा है? हैदराबाद, तेलंगाना। तो आपके एग्जाम में क्वेश्चन कैसे बनेगा? Best men's international cricketer award या फिर पॉली उमरीगर अवार्ड। जब मैं current affairs पढ़ाता हूँ तो इसका एक मतलब होता है। हाँ बिल्कुल, मैंने आपसे बोला था कि आपको अगर एक्स्ट्रा इन्फॉर्मेशन है तो आप इन्फॉर्मेशन दे दीजिए, लेकिन इन्फॉर्मेशन का मतलब मेरे ये नहीं था और कि आप आगे इन्फॉर्मेशन देंगे। मोहम्मद इरफान, आप काफी परेशान लग रहे हैं चैट में।
आ, हमने ये बोला था, जैसे फॉर एग्जांपल मैंने आपको एक इन्फॉर्मेशन दी 19 जुलाई उन्नीस सौ उनहत्तर, एक्स्ट्रा इन्फॉर्मेशन। उस न्यूज पर आपके पास क्या एक्स्ट्रा इन्फॉर्मेशन, जो न्यूज हम पढ़ा रहे हैं उस न्यूज पर या उससे मिलते जुलते इन्फॉर्मेशन की हम बात कर रहे हैं। तो मोहम्मद इरफान, आप पूरे चैट को खराब कर रहे हो आज क्लास में, तो आप मेरी बात को समझ ही नहीं पा रहे कि मैं क्या बोल रहा हूँ। जब भी हम current affairs पढ़ते हैं दोस्तों, तो हम कैसे पढ़ते हैं? एक इन्फॉर्मेशन आई हमारे सामने, तो उस इन्फॉर्मेशन पे हम और क्या जानते हैं या उस इन्फॉर्मेशन से मिलता हुआ क्या रीजन पॉइंट हमारे पास है, मैंने ये बोला था बोलने के लिए, ठीक है। तो अब ध्यान देना इस बात को, और क्लास को चैट खराब मत करो, स्पेशली आप और रोजी दोनों मिलकर, हाँ ध्यान दीजिएगा। क्लियर जो मैंने बोला था? आगे बढ़ते हैं, चलिए। सो गाइस ये पॉइंट हमारा हो गया, आगे बढ़ते हैं भाई लोग। अब देखिए क्या बोल रहे हैं, दीप्ति शर्मा की बात करें, Deepti Sharma won the best women international cricketer for बाईस तेईस। ध्यान से देखो, पहले हम क्या बात कर रहे हैं, यहां पर हम क्या बात कर रहे हैं, पॉली उमरीगर अवार्ड की बात कर रहे हैं, बाईस तेईस ईयर याद रखिएगा। और एक गाइस हमने क्या बात किया, Deepti Sharma won the best women international cricketer of बाईस तेईस, ठीक है। आगे बढ़ते हैं भाई लोग, देखिए यहाँ पे अब जो ये आपका जो अवार्ड है नमन अवार्ड, ये आपके पास्ट चार सीजन के लिए दिया गया है, आपके पास्ट फोर सीजन के लिए दिया गया है, उन्नीस बीस, ठीक, बीस इक्कीस, इक्कीस बाईस और बाईस तेईस। We are awarded jointly at the 24 award ceremony, यानी कि इसकी पिछले चार सीजन का इसमें अवार्ड दिया गया है। और सीजन का मतलब क्या हुआ, उन्नीस बीस से लेकर आपका बाईस तेईस तक, उन्नीस बीस, बीस इक्कीस, इक्कीस बाईस और बाईस तेईस। आगे बढ़िए, देखिए दोस्तों, तो ये जो हम अवार्ड की बात कर रहे हैं विनर यहाँ पे, तो पॉली उमरीगर अवार्ड की हम बात कर रहे हैं for the best international cricketer man, ठीक है। उन्नीस बीस का मिला मोहम्मद शमी को मिला, बीस इक्कीस का अश्विन को मिला, इक्कीस बाईस का बुमराह को मिला और बाईस तेईस का शुभमन गिल को मिला। तो आपके एग्जाम में उन्नीस बीस, बीस इक्कीस, इक्कीस बाईस, बाईस तेईस किसी भी ईयर का क्वेश्चन पूछ सकता है। जस्ट लाइक वुमेन की हम बात करें, हाँ सेम अवार्ड वुमेन, तो उन्नीस बीस का दीप्ति शर्मा को मिला, बीस इक्कीस का स्मृति मंधाना को मिला, इक्कीस बाईस का स्मृति मंधाना को अगेन मिला और बाईस तेईस का दीप्ति शर्मा को मिला। मतलब दोस्तों ये शुभमन गिल वाला पॉइंट और ये वाला पॉइंट ये लेटेस्ट है, बाकी सब पुराने सीजन के दोस्तों हैं, ठीक। आगे देखिए, बेस्ट इंटरनेशनल डेब्यू की बात करते हैं, मेंस की बात करते हैं, उन्नीस बीस मयंक अग्रवाल, बीस इक्कीस अक्षर पटेल, इक्कीस बाईस श्रेयस अय्यर और बाईस तेईस लेटेस्ट है ये वाला, ये मिला है जायसवाल जी को मिला है, ये देख लीजिएगा। महिलाओं की बेटा बात करें तो बाईस तेईस का अमनोज, अमनजोत कौर को मिला, ये जो लेटेस्ट है, लेकिन उन्नीस बीस, बीस इक्कीस, इक्कीस बाईस ही पढ़ना पड़ेगा आपको दोस्तों, ठीक है। और देख लीजिए।
क्या बात हो रही है? Most run in the test cricket यानी दिलीप सरदेसाई अवार्ड, ये गाइस 22-23 की हम बात कर रहे हैं, ये अवार्ड मिला है जायसवाल जी को फिर से एक बार। Highest wicket in test cricket Dilip Sardesai award दोस्तों ये मिला है अश्विन को मिला है, ठीक। Highest run getter in the ODI, महिलाओं की बात करें तो बेटा यहाँ पे देखो और भी नाम है, सबसे लेटेस्ट ये आपका है जेम, जेमी, जेमिमाह रोड्रिगेज को मिला है दोस्तों ये, ठीक है। और इसमें क्या है तो हाईएस्ट विकेट वुमेन की बात करें तो देविका वैद्या बाईस तेईस के लिए है। देखो अगर आप ऐसे देखें तो highest wicket taker in the ODI women, ठीक है, सारा ही पढ़ना पड़ेगा मेरे ख्याल से, देख लीजिए। तो यहाँ पे दोस्तों हमने आपको ये इन्फॉर्मेशन बनाई है, और इन्फॉर्मेशन क्या है दोस्तों, इन्फॉर्मेशन अवार्ड की है। पॉली उमरीगर अवार्ड एग्जाम के लिए इंपॉर्टेंट है दोस्तों, ठीक। दिलीप सरदेसाई अवार्ड एग्जाम के लिए इंपॉर्टेंट है। ये दो अवार्ड तो मोस्ट इंपॉर्टेंट है। और इसके अलावा दोस्तों आपको सारे पढ़ने चाहिए मेरे हिसाब से, सिंपल सा पॉइंट है, कुछ टफ नहीं है इसमें, आप पढ़ ले आएंगे मेरे हिसाब से, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं दोस्तों, आगे बढ़ेंगे। अब बात करेंगे डिफेंस की, और डिफेंस में हमारे पास कौन कौन सी इंफॉर्मेशन है। तो डिफेंस में हमारे पास जो इंफॉर्मेशन है, पहली information exercise desert knight 24, exercise desert knight 24 किसके बीच में हुआ देखिए। तो एक्सरसाइज डेजर्ट नाइट की हम बात कर रहे हैं, ये Indian air force, French air force, air and space force and UAE air force के बीच में हुआ। आपको पता है इसकी 26 जनवरी बेटा है, और आज का जो परेड है उसमें इमैनुअल मैक्रोन मतलब कि फ्रांस के जो राष्ट्रपति हैं वो चीफ गेस्ट भी हैं, है ना। Indian air force, French air and space force and UAE air force, इनके बीच में हुआ। कहाँ हुआ आपका? जोधपुर में हुआ, एयर फोर्स स्टेशन जोधपुर में हुआ। इंडिया की तरफ से कौन कौन से जहाज थे यहाँ पे, हालांकि ये पॉइंट इतना इंपॉर्टेंट नहीं होता है, फिर भी देख लीजिए। Sukhoi 30 M K I, MiG 29, Jaguar, A W A C S, C one thirty J and air to air refueller aircraft दोस्तों। ये इतना इंपॉर्टेंट नहीं होता है, लेकिन और सब पढ़ना पड़ेगा आपको। तो डेजर्ट नाइट की हम बात कर रहे हैं, Indian air force, French air force और यूएई एयरफोर्स, जोधपुर में हुआ दोस्तों ये। एक पॉइंट आपके सामने याद कर लीजिएगा। आगे बढ़ते हैं भाई। अगर हम रिसेंट की बात करें दोस्तों, जैसे फॉर एग्जांपल हमने आपको पढ़ाया था सेकेंड एडिशन साइक्लोन एक्सरसाइज दोस्तों, इंडिया इजिप्ट के बीच में, कहा बेटा? अंशस इजिप्ट, ये हमने पढ़ाया था आपको। और देख लीजिए ग्यारहवां एडिशन खंजर एक्सरसाइज इंडिया किर्गिस्तान, ये बेटा कहां पर हुआ? बकलो हिमाचल प्रदेश में हुआ।
फर्स्ट एक्सरसाइज अयोध्या, ये दोस्तों दिसंबर में हो चुका है लास्ट मंथ, इसका नाम रखा है हमने, ये इंडियन नेवी और थाई नेवी के बीच में होगा दोस्तों, हमेशा साल हुआ, ये पहली बार हो चुका है लास्ट दिसंबर में। ये बेसिकली अयोध्या और अयोध्या मतलब जो दो शहर हैं, जो प्राचीन शहर हैं, उनके नाम पे रखा गया। ट्वेंटियथ एडिशन सहयोग कैजिन इंडिया एंड जापान चेन्नई दोस्तों। Fourth edition exercise sea dragon, इसमें इंडिया, यूएसए, ऑस्ट्रेलिया, जापान तो है ही है, कनाडा और साउथ कोरिया भी है। ये आपके गुआम आइलैंड यूएसए में हुआ। एंड डेजर्ट साइक्लोन 24, देख लो भाई यहाँ पे साइक्लोन एक अलग है और ये अलग है, ये डेजर्ट साइक्लोन है, ये साइक्लोन है केवल। इंडिया, यूएई, राजस्थान बेटा ये हुआ, ठीक है, देख लीजिएगा इसे आगे बढ़ते। न्यूज नंबर टू की बात करेंगे डिफेंस में, तो defence ministry ink rupees 1070 CR contract with Mazagon Dock for 14 FPV दोस्तों। यानी गाइस कहने का मतलब क्या है कि डिफेंस मिनिस्ट्री ने मझगांव डॉक दोस्तों यहाँ शिप्स बनती हैं, तो इनको 1070 करोड़ रुपए कॉन्ट्रैक्ट दिया है। 14 एफपीवी मतलब fast patrol vessel, fast patrol vessel का मतलब बेटा ये क्या, जो हमारे कोस्ट गार्ड होते हैं, तो कोस्ट गार्ड दोस्तों जो पेट्रोलिंग करते हैं हमारी सीमाओं की, इन शिप से करते हैं, फास्ट पेट्रोल वेसल से करते हैं, वही बात हो रही है। देखिए क्या बात है, तो मिनिस्ट्री ऑफ डिफेंस ने एक एग्रीमेंट साइन किया है with the Mazagon Dock Ship Builders Limited के साथ कि आप हमको 14 फास्ट पेट्रोल वेसल बनाकर देंगे for the Indian coast guard, ठीक, 14 फास्ट पेट्रोल वेसल। हाँ, क्या इनका अमाउंट है बेटा? इनका अमाउंट हो गया 1070 CR, 1070.47 लिखा हुआ है, आप 1070 भी याद कर लेंगे, आपका हो जाए, कोई इसमें दिक्कत नहीं होने वाली। ठीक गाइस, देखिए मझगांव डॉक शिप बिल्डर्स, ये जो बेटा कंपनी है ये 34 से हमारे देश में शिप्स बना रही है, मुंबई में है दोस्तों ये। संजीव सिंघल इसके सी एम डी हैं, ठीक है। बुक्स एंड ऑथर दोस्तों, एक बुक आई है conversation with Aurangzeb, novel by Charu Nivedita. Aurangzeb के साथ बातचीत, चारू निवेदिता के द्वारा लिखित एक नॉवेल दोस्तों, दोस्तों ठीक है, पूरी इंफॉर्मेशन देखिए यहाँ पे। तो कन्वर्सेशन विथ औरंगजेब ये एक नॉवेल आ रही है, नॉवेल है, इसकी ऑथर कौन है? तमिल राइटर है दोस्तों चारू निवेदिता, और इसको तमिल लैंग्वेज से इंग्लिश लैंग्वेज में ट्रांसलेट किया है नंदिनी कृष्णन ने। दो लिखा भी है ना ट्रांसलेट बाई, तो आपको दोनों पॉइंट याद रखने हैं, किसने इसे लिखा है, कौन सी भाषा में लिखा है और कौन इसे ट्रांसलेट किया है इंग्लिश में। Conversation with Aurangzeb, Tamil author हैं चारू निवेदिता, इन्होंने पहले इस नॉवेल को तमिल में लिखा है, इसका इंग्लिश में ट्रांसलेशन किया है किसने, नंदिनी कृष्णन ने। तो एक पॉइंट हमारे पास ये है।
ठीक है, आगे बढ़ते हैं। यहाँ पे क्वेश्चन है, who has authored the book thread by thread the S Kumar story. तो इस बुक के ऑथर कौन है दोस्तों? इनका बेटा नाम क्या होगा? Satya Saran, option number B, आपने पहले ही पढ़ा है आपको दोस्तों। Publish by the former Indian cricketer Kapil Dev. और देखिए दोस्तों यहाँ पे रीजन पॉइंट के पास है, जैसे अगर मैं लास्ट बुक की बात करूं, मैंने पढ़ा है ना, असम्स ब्रेव हार्ट लचित बारफुकन, इस बुक के ऑथर है अरूप कुमार दत्ता, है ना गाइस। और देख लीजिए, an uncommon love the early life of the Sudha and the Narayan Murthy, Chitra Banerjee Divakaruni, ठीक। ये दो बुक हैं दोस्तों, ये दो बुक पढ़ देना अच्छा एग्जाम के लिए इंपॉर्टेंट है। आगे बढ़ते हैं भाई लोग, इसकी बात करेंगे तो नेशनल वोटर्स डे 25 जनवरी को बेटा हम मनाते हैं। पूरी इंफॉर्मेशन यहाँ पे देखिए, 25 जनवरी हम लोग नेशनल वोटर्स डे मनाते हैं और इस बार 14वां एडिशन है। 24 में जो हम लोग मना रहे हैं वोटर्स डे, ये फोर्टीन्थ एडिशन दोस्तों है। इसकी थीम भी है nothing like voting, I love vote for sure, I vote for sure, sorry I vote for sure, nothing like voting, I vote for sure, इसे याद कर लीजिएगा। नेशनल टूरिज्म डे ये हम 25 को मनाते हैं दोस्तों, पूरी इंफॉर्मेशन। 25 जनवरी नेशनल टूरिज्म डे, और गाइस इसकी थीम है sustainable journey timeless memories, sustainable journeys timeless memories, इसकी थीम रहेगी दोस्तों, ठीक है। बाकी आप देख लीजिए, तो हमने 24 को मनाया था नेशनल गर्ल चाइल्ड डे, 24 को ही मनाया था इंटरनेशनल डे ऑफ एजुकेशन, 23 को हमने मनाया था पराक्रम दिवस, इस बार वन ट्वेंटी सेवेंथ बर्थ एनिवर्सरी थी सुभाष चंद्र बोस जी की। Nineteenth edition national disaster response force 19 January. आ जाओ भैया, इनसे मिले आप लोग, ये हमारे किंग है, आ जाओ आ जाओ, कोई बात नहीं, कोई बात नहीं, इनसे मिल लो। हेलो बोलो, हेलो बोलो, बोल दो हेलो सबको, बोल दो बोल दो बोल दो बोल दो, हेलो बोलो तुम लोग। ठीक है, इस आगे बढ़ते हैं और बात करते हैं आपसे नेक्स्ट इंफॉर्मेशन की। नेक्स्ट स्टेट लेवल इंफॉर्मेशन दोस्तों, स्टेट में हमारे पास आज इंफॉर्मेशन क्या, गुजरात के कच्छी खरेक को जीआई टैग मिला है दोस्तों। तो Kutchi Kharek of Gujarat got GI tag, ये होता क्या है दोस्तों? तो ये बेटा होता है, इसे हम क्या बोलेंगे, खजूर। ये भारत खजूर है दोस्तों।
पहले बहुत छोटा था, बड़ा हो गया मन्नू भैया, तुम भी तो बड़े हो गए हो। देखो बेटा क्या हमारे पास इंफॉर्मेशन देखिए यहाँ पे रिसेंटली दोस्तों क्या बोला गया, रिसेंटली कच्छी खरेक, ये नाम है दोस्तों ये, हाँ ये the indigenous variety of the dates of Kutch, इसका मतलब कच्छ का देसी खजूर, has become the second fruit of Gujarat to get a GI tag दोस्तों। तो कच्छी खरेक क्या है दोस्तों, ये गुजरात का वो है, खजूर है, खजूर है, हाँ देख लीजिए। तो इसको बेटा क्या मिला, इसे जीआई टैग मिला है, और गुजरात का ये दूसरा फल है जिसे जीआई टैग मिला है, कच्छी खरेक, याद रखिएगा। आगे देखिए, the Kutchi Kharek is the second fruit from Gujarat to receive GI tag after the Gir Kesar mango in 2011। तो गिर केसर मैंगो को 11 मिला था, फिर इसे मिला। तो नाम के सामने क्या है दोस्तों, कच्छी खरेक, इसे याद कर लीजिएगा। हम आगे बढ़ते हैं भाई लोग, और अब आपसे बात करते हैं, अ, Gujarat, capital Gandhinagar, CM Bhupendra Patel, governor Acharya Devvrat. National park कौन कौन से हैं दोस्तों, गिर है, ब्लैक बक है, वंसदा है और मरीन है दोस्तों। तो मैंने याद करने का तरीका क्या पढ़ा था देखो यहाँ पे, देखो गुजरात, गुजरात की ब्लैक बक दोस्तों, ब्लैक बक हिरण होती है ना, ब्लैक बक, गुजरात की ब्लैक बक वन में, वन में गिरकर, गिरकर मर गई, मर गई। गुजरात मतलब स्टेट हो गया, ब्लैक बक मतलब दोस्तों ये हो गया, ब्लैक बक हो गया आपका, हाँ। वन का मतलब वंसदा हो गया आपका, गिर का मतलब गिर नेशनल पार्क हो गया, मर का मतलब मरीन हो गया दोस्तों। इस तरीके से आप याद कर सकते हैं। यहाँ पर क्वेश्चन पूछा है दोस्तों, रिसेंटली लाकाडोंग टर्मरिक, इसे जीआई टैग मिला, ये किस स्टेट में पाया जाता है? लाकाडोंग हल्दी को जीआई टैग मिला, ये किस स्टेट में पाया जाता है, ये आपसे पूछा गया। Answer is Meghalaya, option number D दोस्तों। तो मेघालय हमारा सही आंसर होगा। और क्या पूछा गया, what is the name of the thorny shrub और small tree in the UT of Ladakh which receive the GI tag. Ladakh में एक कांटेदार झाड़ी होती है या छोटा पेड़ होता है, उसका इसका नाम बताइए जिसे जीआई टैग मिला, ये आपसे पूछा गया। यहाँ दोस्तों हमारा आंसर क्या होगा, sea buckthorn, sea buckthorn इसका नाम है दोस्तों। Option number A is the right answer. ये लद्दाख का चौथा जीआई प्रोडक्ट था। ठीक दोस्तों, यहाँ पे हमारी कहानी खत्म होती है। तो अनअकैडमी रिपब्लिक डे के मौके पर आपको 49% का ऑफ दे रहा है दोस्तों, साथ ही साथ आपको 4 मंथ का एक्सटेंशन भी मिल रहा है, यानी प्राइस में 49% की कमी हो जा रही है और 4 मंथ का एक्सटेंशन मिल रहा है 2 साल पर। यानी गाइस अगर आप अनअकैडमी को 1 साल के लिए करते हैं सब्सक्राइब तो आपकी फीस पड़ेगी 3749 रुपीज की और आपको 2 मंथ का मतलब 14 मंथ के लिए कोर्स आपका हो जाएगा।
और दो साल की बात करें तो मतलब चौबीस month plus four month, fees four four double nine पड़ेगी दोस्तों आपकी। इस वीडियो के नीचे डिस्क्रिप्शन में लिंक मिल जाएगी आपको, उस लिंक पे आप जाएंगे, क्लिक करेंगे, आपके सामने एडमिशन का फॉर्म सामने आ जाएगा और आपको डालना है कोड AVP हमारा। इस कोड से दोस्तों आपको डिस्काउंट मिल जाता है, जितना मैक्सिमम चल रहा है वो दिखा है वहां पे, ठीक है। सो गाइज हम मिलेंगे अब शाम को सात बजे आपसे, शाम को सात बजे हम मिलेंगे for the daily C A MCQs। कहाँ पे? अनअकैडमी स्पेशल पे फ्री क्लास दोस्तों होती है हमारी। थैंक यू सो मच, अपना ख्याल रखिए दोस्तों, मिलते हैं आपसे। हाँ, थैंक यू सो मच।